अगर आपको बिना मेनत का पिज़ा खाने का मन हो रहा है तो आप इस रेसीबू को ट्राइक कर सकते हैं तो इसको बनाना काफी ज़्यादा आसान है और टेश्टी तो सेम पिज़ा जैसा ही है तो हमें एक बाउल ले लेना है उसके अंदर थोड़ी सी शिमला मिर्ची ले लेन तो मैंने यह पर आधी शिमला मिर्ची लिये और आधी ही गज़र ली है साथ में थोड़ा सा हरा धणिया हमें इसके अंदर डाल देना है और इसके अंदर हमने बारीक प्याज कटा हुआ एक मीडियम सैस का छोटा प्याज मैंने यह आपर लिया था और उसको बारीक एकदम से चौप कर लिया और इसके अंदर हमने इसको डाल दिया है साथ में थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डाल देना है और साथ में थोड़ा सा ओरिगेनों भी हमें यहां पर डाल देना है तो इस तरीके से हमें सारी सामगरी को मिक्स कर लेना है साथ में अभी लाष्ट में जो हमें ड ग्रेट कर दिया था, दो क्यूब्स लिये थे मैंने चीज के और इस तरीके से ग्रेट करके हमने इसको डाल दिया है, अब थोड़ा सा काला नमाग, थोड़ा सा गरम मसाला, ध्यान रखे का ये मसाले थोड़े कम-कम ही डालने हैं, और थोड़ा सा टेस्ट के अकॉर्डिंग, थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा चाट मसाला अब इसको जो है अच्छे से मिक्स कीजिए पूरी तरीके से अच्छे से मिक्स हो जाने चीए चीज के साथ और अभी इसको हातों से थोड़ा सा मिक्स कर लेना है चीज के साथ ही और इसको साइड में रख देना है और अब करती है आगी की तेयरी तो मैंने या पर कुछ ब्रेड ले ली है और अभी ब्रेड को थोड़ा सा हलका सा रोल कर लेंगे यानि कि थोड़ा सा उपर बेलन गुबा के थोड़ा सा लंबा कर लेंगे और अभी इसको एक ग्लास की या फिर छोटी कटोरी है तो बहुत ज़्यादा तो इस तरीके से हमें इसको दबाती हुए कट कर लेना है और राउंड शेप इसका हमें निकाल देना है तो आप देख सकते हैं ब्रेड की सारे राउंड शेप हमने इसके निकाल दिये और मैंने या पर एक अप्पे पैन ले लिया है दूस्तों और उसके अंदर हमें थोड तो आपके पास छोटी कटूरी है तो उससे आप काट सकते हैं और इस तरीके से जो मिशन है वो इसके अंदर हमें डाल देना है जो ब्रेड है पहले वो रख देनी है और उसके अंदर मिशन और साथ में ही उपर से हमें थोड़ सा चीज जो है मैंने यहापर स्लाइस चीज जया जो बताएगा और आप तक आपने मेरे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो जरू कीजिएगा इस तरीके से आसानी से आप पिज़ा का टेस्ट अपने गर पर ले सकते हैं और थोड़ा से उपर से ओरिगेनों में ने आपर डाल दिया है और बहुत ही टेस्टी और डिलिशेस ये रेसिपी है तो आप एक बार इसको ज़रूर ट्राइ करें बाबाई